आ गया भाई, आ गया। बरसात के सीज़न में तो पकौड़े तो बनता ही है। बारिश के मौसम में पकौड़े खाने का आनंद ही कुछ होता है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? Shashi's Tadka Kitchen में मैं शशि आप सबका तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सबसे पहले आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाने वाले हैं लौआ बारा यानी लौकी के पकौड़े। चलिए बनाते हैं लौकी के पकौड़े। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए और मेरे चैनल पर दी गई रेसिपी आप सबको पसंद आती है तो लाइक करिए, शेयर करिए, न्यू है तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को।
हेलो हाय, Shashi's Tadka Kitchen में मैं शशि आप सबका तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चलिए आज कुछ नया सा करते हैं, तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे दो लौकी है मेरे पास, तो मैं एक लौकी का ही पकौड़ा बनाऊंगी। तो पकौड़े के लिए लौकी बिना बीज वाला ही ले, यानी इस तरीके से पतला लौकी होना चाहिए जिसमें सॉफ्ट और मुलायम वाला बीज हो, वही लौकी हमें लेना है पकौड़े के लिए। इसे मैंने छील लिया है और छील करके एक प्लेट में इस तरीके से हमें गोल गोल काट लेना है। आप चाहे तो चिप्स कटर है तो उससे भी कट कर सकते हैं, तो उस चिप्स कटर से थोड़ा पतला कटता है, इसलिए चाकू से ही मैं इतना मोटा इस तरीके से कट कर लूँगी। तो मैं सभी लौकी को कट कर लेती हूँ, फिर उसके बाद आप दिखाती हूँ कि इसके पकौड़े कैसे बनेंगे। तो यहाँ पे लौकी को मैंने कट कर लिया है, तो इसे साइड में रखते हैं। अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने एक ग्राइंडर जार ले लिया है मिक्सी का। वन टेबल स्पून मैंने इसमें जीरा डाल लिया है साबुत, लहसुन सात से आठ कली डाल लेंगे और यहाँ पे हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। यानी पकौड़े जितना तीखा आप सबको खाना है उतने तीखा कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीन हरी मिर्च मैंने डाल दिया है और आधा इंच अदरक का टुकड़ा इसमें डाल दूंगी मैं। और यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है चार चम्मच चावल। चावल अच्छे से फूल गया है, इस तरीके से सॉफ्ट हो गया है। इसे मैंने एक घंटे पहले ही भिगो दिया था पानी में धो करके अच्छे से। अब हमें सभी सामग्री को ग्राइंड कर लेना है अच्छे से, स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेना है। तो सभी सामग्री को मैंने ग्राइंड कर लिया है। पानी अगर ज़्यादा हो गया तो कोई बात नहीं, इसमें अभी हमें और मटेरियल मिलाना है। अब मैंने इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है। तो इसमें स्वाद अनुसार नमक मैं डाल दूंगी। तो दो चम्मच मैंने यहाँ नमक डाल दिया है इसमें और आधी छोटी चम्मच मैं इसमें हल्दी डाल दूंगी और वन फोर टी स्पून इसमें हींग डाल लेना है। इसके बाद हमें इसमें बेसन डालना है। अब इसमें हमने एक कटोरी बेसन ले लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके अच्छे से मिक्स करना है हमें बेसन को। एक साथ नहीं डालेंगे वरना लम्स पड़ जाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें बेसन डालना है और इस तरीके से मिक्सर की सहायता से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। तो अच्छे से इसे मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो पहले जो हमने पेस्ट तैयार किया है उसी के साथ है पहले इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालना है। तो अब हमें पानी लगेगा, तो इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसे अच्छे से मिक्स करके घोल तैयार करना है हमें। तो इसे मिक्स करते जाना है और मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल लूँगी। हमें इसका स्मूथ सा पेस्ट तैयार करना है, इसलिए अच्छे से इसे फेंटना बहुत ज़रूरी है। तो इसे फेंटते जाएँगे, मिक्स करते जाएँगे ताकि पकौड़े हमारे फूले फूले बने। तो सभी बेसन मैंने डाल लिया है और इस तो बैटर काफ़ी गाढ़ा लग रहा है तो इसमें अभी पानी की आवश्यकता है। तो यहाँ पे हाफ़ कप मैंने पानी ले लिया और इसे थोड़ा थोड़ा डालते हुए हमें गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेना है। इस तरीके से देखिए, ज़्यादा पतला ना हो, इस तरीके का घोल गाढ़ा होना चाहिए थोड़ा, न ज़्यादा पतला रहे घोल और ना ज़्यादा गाढ़ा। तो चम्मच को उल्टा करके इस तरीके से आप एक लाइन उंगली से बना ले और लाइन बिल्कुल सीधी बने बने तो समझिए हमारा बैटर परफेक्ट है, यानी आपस में मिलना नहीं चाहिए।
पाँच मिनट ढक करके इसे रेस्ट दे देते हैं बैटर को। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पाँच मिनट हो गया है, गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, इसमें तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। यहाँ बैटर को अच्छे से एक बार मैंने फेंट लिया है, फिर
से तो अच्छे से फेंटने के बाद इसमें अब एक एक पीस हमें लौकी का डुबोना है और कढ़ाई में डालते जाना है। जितना एक बार में आएगा उतना हमें लौकी के पीस को डुबो करके डालते जाना है और गोल्डन ब्राउन होने तक उलट पलट करके इसे सेक लेना। देख लीजिए, एक लौकी का पीस उठाएँगे और इस तरीके से बैटर में हम डिप करेंगे। डिप करने के बाद हमें एक एक पीस तेल में डालते जाना है। एक साथ नहीं डाले वरना लौकी पानी छोड़ने लगेगा और पकौड़े हमारे क्रिस्पी नहीं बनेगा, बिल्कुल मुलायम हो जाएगा। तो क्रिस्पी हमें पकौड़े चाहिए तो उसके लिए एक एक पीस को डुबोएँ बैटर में और कढ़ाई में डालते जाएँ। और ये देखिए फुली फुली लौकी के पकौड़े तैयार हो गए हैं और मीडियम फ्लेम पर ही हमें पकौड़े को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैं सभी पकौड़ों को फ्राई कर लूँगी, उसके बाद मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ एक प्लेट में मैंने कुछ पकौड़ों को सर्व कर लिए हैं। आ जाइए आप सब भी लौकी के पकौड़े खाने के लिए। बरसात का सीज़न चालू हो गया है तो बरसात के सीज़न में पकौड़े खाना तो बनता है, इसका आनंद ही कुछ है बरसात के सीज़न में खाने का। तो आ जाइए आप सब भी खा लीजिए पकौड़े लौकी के। लौकी के पकौड़े इसी तरीके से एक डेढ़ घंटे रख देंगे भी आप तो ये क्रिस्पी के क्रिस्पी ही बने रहेंगे। मेरे तरीके यानी शशि के तरीके से ज़रूर एक बार लौकी के पकौड़े बनाइएगा और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि कैसा आप सबको लगा पकौड़े लौकी के। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखिए आप सब।